हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फाइनली दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे यूपीपीसीएल में TG2 की नई वैकेंसी आने के लिए क्या-क्या प्रक्रियाएं चल रही हैं और कितने पद रिक्त हैं और क्या वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी। अगर नहीं आएगी तो आपको क्या-क्या करना आ, आपको चाहिए, किस प्रकार से वैकेंसी आपको आ सकती है। तो काफ़ी जो हमारे बच्चे हैं वो आठ सौ इक्यानवे जो वैकेंसी थी उसमें लगभग आपके सेलेक्ट हो गए हैं और जो काफ़ी हमारे भाई जो तैयारी कर रहे हैं फ़िलहाल वो यही कमेंट करते हैं कि सर वैकेंसी कब आएगी या कितना टाइम लगेगा, चुनाव से पहले वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी। तो दोस्तों इन सारी बा-, बातों पर इस वीडियो में डिस्कस से यानी इसे विस्तार से बात करेंगे। तो ये सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ जो वैकेंसी खाली है उसका एक प्रूफ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये वाराणसी शनिवार 9 मार्च 2024 का जन संदेश टाइम करके अखबार है, उसमें ये निकाला गया है। यूपीपीसीएल में 836 तकनीशियन की तैनाती, यानी आप सभी को पता है जो आठ सौ इक्यानवे वैकेंसी है उसमें लगभग 836 को ज्वाइनिंग की प्रोसेस लगभग लगभग फाइनल स्टेज में पहुंच चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं, अ, थोड़ा मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, जिस प्रकार आप बिल्कुल अपने घर पर बैठे हुए हैं और बिल्कुल भी कुछ करना चाहते हैं नहीं, उस तरीक़ा से वैकेंसी नहीं आने वाली है। मैं आपको बिल्कुल साफ-साफ मैंने पिछली कई वीडियो में आपको बताया है। तो दोस्तों 11 तारीख को दोस्तों आपको शक्ति भवन जाकर शांतिपूर्वक तरीक़ा से, कोई उपद्रव नहीं होना चाहिए दोस्तों, शांतिपूर्वक जाकर के जो बड़े अधिकारी हैं उनके सामने अप-, अपनी अपनी बातों को वहाँ पर रखना है कि सर हम काफ़ी लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं और वैकेंसी भी खाली पड़ी है और आपके सामने जीता जागता ये प्रूफ है जिसमें बताया गया है कितने रिक्त पद हैं और कितने स्वीकृत पद हैं। वो सारी जानकारी इस प्रूफ में भी न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको मिल रही है। और आपके साथ हैं बहुत सारे जो टीचर हैं वो आपके लिए वहाँ पर आपको मिलेंगे। जैसे कि सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ जो आपका जो जेई ओशियन एकेडमी के जो हमारे सर हैं निखिल पांडे जी, वो भी हाँ वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं दोस्तों आपको अपने अधिकारों को मांगने के लिए सरकार में कहीं ना कहीं आपको आगे आकर अपनी बातों को बताना होगा और तब जाकर दोस्तों, यानी आपने देखा होगा पिछले यूपी ट्रिपल एस सी में लगभग पिछले एक हफ्ते से यही प्रक्रिया चल रही है। जब तक अपनी बातें उस सरकार के सामने नहीं रखी जा रही हैं तो दोस्तों लगता नहीं है कि वैकेंसी आपको घर बैठे मिल जाएगी। तो मैं आपसे यही कहूँगा 11 तारीख को सुबह जो आसपास के क्षेत्र के जो हमारे भाई हैं जो तैयारी कर रहे हैं और हकीकत में वो वैकेंसी देखना चाहते हैं, तो दोस्तों आप सभी का सहयोग से ही वैकेंसी आएगी, अन्यथा लगता नहीं कि आचार संहिता से पहले वैकेंसी आ जाएगी। अगर आचार संहिता से पहले वैकेंसी आ जाती है दोस्तों तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा लगभग अब ये पता नहीं उसके बाद फिर कितना टाइम लग जाएगा वैकेंसी आने के लिए, कि ये कह पाना पॉसिबल नहीं है। तो मैं आपसे यही कह रहा हूँ, जो हमारे भाई इतना कर सकते हैं। तो मैं तो यही कहूँगा भाई, जब आप तैयारी कर रहे हो और इतना समय इन सब चीज़ों के लिए दे रहे हो तो एक दिन का टाइम निकाल कर आप अपनी एकजुट होकर शांतिपूर्वक तरीक़ा से अपनी बातों को वहाँ पर रखें कि सर काफ़ी लंबे समय से वैकेंसी नहीं आई है और आती है तो कम मात्रा में आती है। और तो बहुत सारी बातें हैं दोस्तों। जब तक आप अपनी बातों को इस सरकार में अपनी रखेंगे नहीं तो मुझे नहीं लगता दोस्तों कि वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो मैं आपसे यही कहूँगा, जो आसपास के हमारे भाई हैं जिनके लिए पहुँचना पॉसिबल है तो ज़रूर पहुँचें, क्योंकि दोस्तों जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं यार ये वैकेंसी नहीं आएंगी तो फिर क्या फ़ायदा ऐसी तैयारी करने का। मानकर चलें दोस्तों कि 11 तारीख को ये आपका प्रोग्राम रखा गया है उधर अपनी बातचीत रखने का शांतिपूर्वक। आप यही मानकर अपने घर से निकल जाएं कि एक मेरा पेपर है या एग्ज़ाम है, मैं उसको देने के लिए 11 तारीख को उधर जाना है। तो एक दिन का टाइम निकाल कर हो सकता हो इसी के बहाने आपकी ज़िंदगी बदल जाए, क्योंकि जैसे ही वैकेंसी आ जाएंगी दोस्तों तो तैयारी करने का भी एक आपको लाभ मिलेगा, एक अवसर मिलेगा, एक एक मोटिवेट मिलेगा जिसके भरोसे आप तैयारी करोगे। दोस्तों जब वैकेंसी नहीं आएंगी तो तैयारी करने का कोई फ़ायदा है नहीं। तो मैं आपसे यही कहूँगा दोस्तों। बात बाकी आपसे एक बार हाथ जोड़कर मेरी विनती है, जो आसपास के लोग जाने में कोई उनको समस्या नहीं है तो बिल्कुल ज़रूर एक एकजुट होकर जाएं और शांतिपूर्वक अपनी बातों को ग्यारह तारीख को शक्ति भवन पर जाकर रखें। और जो आपका इस मुहिम में साथ दे रहे हैं, साथ देना चाहते हैं, तो उनको थोड़ा मोटिवेट करें, उनका साथ दें और जी जान से एक कोशिश कर ली जाए दोस्तों, क्योंकि जो सारा कुछ जो सिस्टम चल रहा है एक विश्वास और कोशिश के माध्यम से ही चल रहा है। यहाँ से आप देखेंगे दोस्तों, मैं एक बार आपको बता देना चाहता हूँ, Uttar Pradesh power corporation limited UPPCL में महज 836 तकनीशियन विद्युत की नई भर्ती तैनाती हुई है। दिलचस्प बात यह है कि महज 10 तकनीशियन विद्युत तैनाती पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड डिस्कॉम में की गई है, जबकि पूर्वांचल डिस्कॉम संबंध जिले में तेईस सौ इकतीस पद तकनीशियन विद्युत के पद हैं जो काफ़ी दिनों से खाली चल रहे हैं। यहाँ पर इन्होंने बताना चाहा है कि तेईस सौ इकतीस जो पद हैं वो आपके खाली चल रहे हैं और इनको सिर्फ इसमें से दस नए जो टेक्नीशियन विद्युत हैं ये उनको वहाँ पर ज्वाइनिंग के लिए भेजा गया है। क्योंकि दोस्तों लेकर कर्मचारियों ने घोर आश्चर्य करते हुए कहा कि नई जो भर्ती की गई है वह ऊँट के मुंह में जीरा के समान है, इससे काम काज प्रभावित रहेगा। दरअसल में प्रदेश की मांग मंशा है कि अनुरूप बिजली विभाग में भी तकनीकी विद्युत के सीधी भर्ती के लिए चयनोपरांत 836 नियुक्ति हुई हैं। बाकी कहाँ कहाँ ये दिए गए हैं, सबसे ज़्यादा आपका जो आपका मध्यांचल में दो सौ बयालीस टी जी टू दिए गए हैं और नवासी आपका जो दिए गए हैं आपके दक्षिणांचल में दिए गए हैं और दो सौ नवासी जो आपके दिए गए हैं वो आपके पश्चिमांचल में दिए गए हैं और बाकी जो तकनीशियन विद्युत हैं वो आपका ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन में आपके दे दिए हैं। तो दोस्तों काफ़ी जो डिस्कॉम हैं वो ऐसे ही पड़े रह गए हैं, उनको दो दो चार चार टेक्नीशियन दे दिए हैं। तो इस तरीक़ा से काम चलने वाला नहीं है। आपके सामने जीता जाता सबूत है कि तेईस सौ इकतीस पद सिर्फ अभी जो आपके रिक्त पद हैं वो आपके पूर्वांचल में ही खाली पड़े हैं, बाकी छः सात डिस्कॉम हैं। मुश्किल से मुश्किल कम से कम माने तो पाँच पाँच सौ भी माने तो बहुत सारी वैकेंसी अभी यूपीपीसीएल के पास तकनीशियन विद्युत के रूप में पड़ी हैं। तो दोस्तों अंत में आपसे यही कहूँगा कि अपनी बातों को उधर जाके रखें, तब जाकर आपको नई वैकेंसी देखने को मिल सकती है, अन्यथा हाथ पर हाथ रखने से बैठे से कुछ होने वाला है नहीं। तो ग्यारह तारीख को आप अवश्य शक्ति भवन पहुँचें और शांतिपूर्वक तरीके से अधिकारियों के पास अपनी मांगों को रखें। एक उम्मीद है कि वैकेंसी आचार संहिता से पहले निकल सकती है, अन्यथा दोस्तों लगता नहीं वैकेंसी आ जाएगी। इसी बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं दोस्तों, और आपसे आग्रह करता हूं और मुझे उम्मीद है आपसे कि आप सभी लोग बढ़ चढ़ कर वहां पर हिस्सा लेंगे और अपना सहयोग देंगे। धन्यवाद।